Assalamualaikum wa rehmatullahi wabarakatuh. अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलाम अला मल्ला नबिया बादा। आज हम एक ऐसी हस्ती के बारे में जानने की कोशिश करेंगे जो दुनिया के सबसे ज़्यादा सोना डोनेट करने वाले इंसान थे। तो आइए शुरू करते हैं।
Qul Foundation.
वो हस्ती है दुनिया के सबसे अमीर इंसान, जिसे Mansa Musa के नाम से जाना जाता है। Mansa Musa सन 1280 में एक शाही परिवार में पैदा हुए। वैसे तो जब वो छोटे थे तो उनके बड़े भाई किसी अभियान के तहत शहर से बाहर गए थे और वो जब लौट कर नहीं आए तो Mansa Musa को विरासत में सल्तनत संभालने के लिए दे दी गई और उन्होंने सन 1312 से लेकर सन 1337 तक इस सल्तनत को संभाला। इसी तरह Mansa Musa सोने और नमक का भी कारोबार किया करते थे और वो माली देश के राजा थे। उस समय माली देश सोना और दूसरे कीमती चीज़ों के लिए एक कारोबारी मरकज़ बना हुआ था, जिसकी वजह से माली देश को काफ़ी फ़ायदा होने लगा था। और उस दौर में माली देश के पास दुनिया का आधा सोना हुआ करता था। इसी तरह Mansa Musa को सबसे ज़्यादा शोहरत उनके Hajj के सफ़र के वजह से मिली। ये सफ़र इतना बेमिसाल था कि जिसकी शोहरत के चर्चे सिर्फ इस्लामिक दुनिया के एक बड़े हिस्से तक नहीं बल्कि यूरोप के गली-गली में भी होने लगे थे। जो सफ़र उन्होंने सन 1324 में किया था। इस सफ़र में उनके साथ साठ हज़ार फ़ौजी और बारह हज़ार नौकर हुआ करते थे और Mansa Musa का घोड़ा जिस जगह था उसके आगे 500 लोगों का काफ़िला चल रहा था और हर किसी के हाथ में सोने की लाठी हुआ करती थी। इसी तरह इस सफ़र में उनके साथ 80 ऊँट भी थे, जिनमें जिन ऊँटों के ऊपर सोने लदे हुए थे। इसी तरह Mansa Musa ने इस सफ़र में एक सौ पच्चीस हज़ार किलो सोना गरीब, मिस्कीन और ज़रूरतमंदों में बांट दिया था, जिसकी वजह से मिस्र में सोने की कीमत कई सालों तक गिर गई और वहाँ के लोग अमीर हो गए। इसी तरह इस सफ़र में आने वाले हर जुमा को Mansa Musa एक नई मस्जिद बनवाते रहे। और इसी तरह Mansa Musa ने अपने पैसे को बहुत अच्छी जगह, बहुत अच्छे तरीके से खर्च किया करते थे। जैसे कि उन्होंने मिस्र की गलियों में साठ हज़ार सोने के सिक्के दान कर दिए थे, जिसकी वजह से मिस्र के लोगों की ज़िंदगी संवर गई थी। इसी तरह उन्होंने एक आलीशान लाइब्रेरी बनवाई, जिसमें आला ऊंचे मुकाम की इस्लामिक किताबें जमा करवाई। उन्होंने कई universities बनवाए।
मस्जिदें कायम करवाई और कई मदरसों की बुनियाद डाली। इसी तरह उन्होंने हर जुमा को दावत और तबलीग का शोबा भी चालू किया। इसी तरह उन्होंने जो यूनिवर्सिटी कायम की थी, उस यूनिवर्सिटी में इस्लामिक एजुकेशन के साथ साथ एकेडमिक एजुकेशन की भी शुरुआत करवाई। बहुत सारे हिस्टोरियन का मानना है कि Mansa Musa अपनी पूरी ज़िंदगी में इतना ज़्यादा पैसा दान करते थे कि जिसकी वजह से लोगों की कई ज़िंदगियां सुधर गई और वो दुनिया के सबसे अमीर इंसान, दुनिया के सबसे ज़्यादा सोना डोनेट करने वाले इंसान बन गए। हालांकि सही दस्तावेज़ ना मिलने की वजह से उनकी संपत्ति का सही अंदाज़ा लगाना मुश्किल हो गया है। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।